सब्सक्राइब बहुत बहुत स्वागतार मैजिक रिव्यू यूटूब चैनल पर सो फैंस आज गुड़ आप लोग लेकर आगए है लीटल सिंगम तो मेरे पास आज यहां पे लीटल सिंगम के काफी सारे पैकट से और इसका अज अन्बोक्सिंग करने वाले हैं और देखें यहांपे आपको काफी सारे अच्छे अच्छे घिप भी निकल सकते हैं तो वीडियो को लाज तक जरूर वाच करना तभी आपको भी मज़ा आएगा ये वीडियो देखने में चलिए फटा-फटस यहांपे करते हैं पैकेट को कट पैकेट आ चुका है तो चलिए पटा-फ के अंदर से ओओमाईगाट तो मुझे बरन चू का बन्यकर निकल चुकए है और depressed बाइक uh चोटा सा बैठा हुआ चोट Jr लग रहा है काफी अच्छा मुझे यहां पर यह बाइक निकले है तो चिली में यह बाइक को रखते हूं नीचे करते हैं अपने दूसरे वाले पैकट को कट और देखते हैं कि दूसरे वाले पैकट में क्या निकलता है तो यहां पी मैं फटा फट से दूसरा पैकट को कर देती हूं कट और ये देखिए हो चुका है मेरा दूसरा वाला पैकट कट तो चलिए जल्दी से इसे भी निकाल लेते हैं ट्रे में और ये क्या फ्रेंज ये सेकंड वाले पैकट में से तो हमें कुछ भी नहीं मिले है हमारा जो दूसरा पैकट है पूरा खाली गया है तो चलिए ये ट् आफरसे यहां पर जल्दी से कट कर देते हैं So देखिए यहां पर मेरा तीसरा वाला पैकट भी हो चुका है कट तो चलिए जल्दी से इसे अनिकालते हैं बाहर Oh my god friends, यहां पर भी बहुती कमाल का गिफ्ट निकल चुका है और इसके अंदर से मुझे मिला एक बहुती बढ़िया सा गन तो देखे फ्रेंस लीटल सिंगे में यहाँ पे मुझे दो गिफ्ट निकले हैं एक तो मुझे एक छोटा सा सहनाई निकला है और दूसरा मुझे ये गन निकला है ये जो गन है न काफ़ी जादा कमाल का और बहुती जादा बढ़िया लग रहा है फ्रेंस लीटल सिंगम में लीटल गन निकल चुका है जो काफ़ी जादा कमाल का बहुती बढ़िया लग रहा है और इसका बटन्स भी काफ़ी अच्छे काम कर रेफरेंस और इसका लुकुंग जो है वो भी आप देख सकते हैं बहुत ही जादा बढ़िया लग रहा है और सेकंड मुझे यहाँ पर देखिए सहनाई निकल चुका है सहनाई वाला विसल जो दिखने में बहुत ही जादा कमाल का लग रहा है तो यह भी दिखने में काफ़ी जादा अच्छा लग रहा है तो चलिए यह सहनाई को भी आप रखते हैं नीचे करेंगे अगले वाले पैकट को कर देंगे और यहाँ पर देखिए मेरा हो चुका है यह वाला पैकट भी कर तो चलिए फटा फरस निकाल देते अब बहुत ही कमाल का का सकता है यहां पर जादा में काफ़ी जादा बड़िया लग रहा है पीछे का जो वील है वो भी बहुत ही बड़िया हैुटिसन में यहां पर से आफी अच्छा लग रहा है यहां पे इसका पंखी भी है फैन भी है वह भी अच्छी तरीक्य से घूम रहा है बहुत ही बढ़ी है यहां पर मुझे निकले है हेलीकॉप्टर तो चलि हेलीकॉप्टर को नीचे रखते हैं और दूसरा मुझे सेम वही पहले वाले सैनाई नि यह देखिए हो चुका है कट तो चलिये फड़ा फड़ से इसे निकालते हैं बाहर और यह देखिए यहाँ पर तो मुझे दो दो गिफ्ट दिख रहे हैं वो भी पहला तो मुझे कार और दूसरा मुझे यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया सा विसल के तरह लग रहा है तो चल तो जली से यहां पर कर लेंगे कट और ये देखें फेरेंस मेरा यह वाला फैकट भी कट हो चुका है तो फटा फट से निकालेंगे बाहर और यहीं देखिए वाओ फ्रेंस इसके अंदर से तो मुझे कुछ बढ़िया सा गीफ्ट दीख रहे हैं और इसके अंदर से मुझे कुछ ट्राइंगल सेप का निकल चुका है यहां पर आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं काफी बढ़िया से इंडिया का जो बहुत ही जादा बढ़िया लग रहा है और एक दम यह ब्लैक ब्लैक में काफी अच्छा लग रहा है तो चलिए इसे हम साइड में रखेंगे करेंगे अगले वाले पैकट को कट सो यहां पर जो मेरा ट्रे है पूरा ओवरफलो हो चुका है तो फटा फट से खाली करते हैं तो मेरा यहां पर यह जो ट्रे है पूरा खाली हो चुका है तो चलिए फटा फट से आप अगले वाले पैकट को कट करते हैं तो यहां पर देखिए मेरा जो पैकट वो आ चुका ह पटापट से यहां पर कर लेंगे कट और यह देखे फ्रेंस हो चुका है मेरा कट तो चिलिए निकाल लेते हैं बाहर ओ माइ गॉड इसके अंदर से भी बहुत ही कमाल का गिप निकल चुका है और इसके अंदर मुझे मीनी सा गन निकल चुका है वाव फ्रेंस लीटल सिंगम क लीटल गन यहां पर मुझे निकल चुका है फिर से वो भी यहां पर जो निकले है नो फिर से ग्रीन गलर का छोटा सा गन निकला है जो काफे ज़्यादा कमाल कर लग रहा है फ्रेंस यह गन को हम यहां पर नीचे रखते हैं तो चलिए आप जल्दी से अगले वाले पैकट को क आई गाट फ्रेंस यहां पर मुझे मिले है बहुती बड़िया सा गेप टॉरी इसके अंदर से मुझे गुलाटी निकल चुका है जो काफी ज़्यादा कमाल का लग रहा है फ्रेंस इसके अंदर बहुती बड़िया हैवी वाला रबर लगा हुआ है जो दिखने में काफी ज यहां पर करते हैं जल्दी सर चारों पैकेड को कट तो यहां पर मैं यहाले पैकेड को कट कर लुंगे और यहां पर देखे यह वाला पैकेड भी कट हो गया है तो फटा फट से निकाल लेते है बाहार और ओ Państ फ्रेंस यहां पर मुझे दो अदो गिफ्ट दिख रहे है और दूसरा फ्रेंस यहां पे मुझे यह डॉग निकल चुका है जो काफी ज़्यादा कमाल का लग रहा है अब देख सकता है यहां पे जो यह डॉग है वो ब्लू कुलर का है जो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा है तो चलिए यह डॉग को भी हम नीचे रखते हैं अब जली से हम करेंगे यहặtकेट को कट को तो देखें यहां पर मेरा तो यह वाला पैकेट को देखें यहां पे हो चुका है ओर करश्म तो चलिए फरार कर रहाँ और यह मुझे बहुति कमाल य बढ़िया बढ़िया गिफ्या डियुक्त दिख रहे हैं यहां पे भी फ्रेंस मुझे जो है यह 3-3 गिफ्ट मीले है यहां पे आप देख सकते हैं यहां पर देख अपर फ्रेंस काफंड गाई है यहां पर घूम रहा है और थर्ड जो है मुझे यहां पर निकल चुका है सेम पहले वाले के तरह ही मुझे एक यहाँ पे सहनाई निकला है वो भी ग्रीन कल का जो काफी चारो बढ़िया लगज रहा है यह सहनाई यहाँ पे दिखने में तो चलिए इसे हम नीचे रखेंगे करते हैं सैकन लाश्ट पैकट को कट और देखते हैं कि second last two packet में हमें क्या मिलते हैं फटा फट से यहां पे हम इसका भी cut कर देंगे तो देखें यहां पे हो चुका है यह वाला packet cut चलिए निकालते हैं बाहर और यह देखिए वाव फ्रेंस यहां पे तो मुझे कुछ भी नहीं मिले है मेरा जो यह packet है ना पूरा खाली गया इसके अंदर से हमें कुछ भी नहीं मिले है तो यह tray को हम side में रखते हैं करते हैं अपने last वाले packet को cut और देखते हैं कि last वाले packet में कुछ मिलता है या फिर यह भी खाली जाता है फटा फटा से चलिए जल्दी से यहां पे हम last वाले packet को भी cut कर लेते हैं तो यहां पे देखिए मैं seizure से last वाले packet को भी cut कर दी हूँ तो चलिए निकालते हैं बाहर और यह देखिए वाव फ्रेंस यह तो बाहर आ चुका है और इसके अंदर से मुझे एक छोटा सा बढ़िया सा ओरेंज कलर का gift दीख रहे है और इसके अंदर से मुझे निकल चुका कि बहुत यह बढ़िया सा ओरेंज कलर का सेनाई जो सेम पहले वाले काई तरह है कापी बढ़िया यहां पे मुझे सेनाई मिले है तो चलिए इसे रखते हैं नीचे तो यहाँ पर मुझे लीटल सिंगां में से इतने सारे गिप निकले है तो कैसा लगा आपको यह लीटल सिंगां कमेंट वक्स में जरूर बताना और आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना